दोस्तो हमारे एक भाई ने हमसे सवाल किया था कि क्या दोराने हम इस तरी मिया बीबी एक दूसरे से बातचीत कर सकते हैं या फिर नहीं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मिया बीबी हम इस तरी के दोरान एक दूसरे से बातचीत कर सकते हैं या फिर नहीं और हम आपको बताएंगे कि शरीयत में इसका क्या हुक्म है तो आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो को आप आखिर तक जरूर देखी ताकि आपको पूरी बात समझ में आ जाए और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो अगर मिया बीवी एक दूसरे के साथ हम विस्तर हैं तो उनको चाहिए कि दोराने हम विस्तरी बिल्कुल खामोश रहें बातचीत न करें क्योंकि ये मकरू है और नापसंदीदा बात है दोस्तो हम आपको बता दे कि हम विस्तरी के दोरान बातचीत करना शरीयत में कहीं पर भी मनाहन नहीं है लेकि दोस्तो ये ऐसा वक्त है ऐसा काम है जिसमें इंसान एक दूसरे की मुहबत में मदहोश होता है दूबा होता है इसलिए इस दोरान चीत करना सही नहीं है इसे इंसान को चाहिए कि जिस काम में वो लगा है उसे दिल्चस्पी से करता रहे बादचीत बिल्कुल न करे बादचीत करने के लिए और भी बहुत सारा वक्त है आप दिन रात बादचीत कर सकते हैं लेकिन इस वक्त में बादचीत करने से बचे आखिर में अल्हा तबार्ख वताला से दुआ है कि अल्हा पाक हम सब को कहने सुनने से जदा अमल करने के तौफिक अता फरमाए और हर काम में हम सब मुसल्मानों को कामियाबी अता फरमाए आमीन अल्लाहुमा आमीन दोस्तों कमेंट बॉक्स में आमीन जरू लिख दीजिएगा क्या पता किसकी जबान से निकला हुआ आमीन अल्लाह पाक की मारगा हमें कुबूल हो जाए अल्लाह आफिज दौआउमी याद रखना